असल में भगवान का मिलना उतना कठिन नहीं है, जितना हमारा सरल होना कठिन है, सरलता सबसे जादा कठिन है, सबसे अधिक कठिन, सरल सुभाव, इतना सरल, जो सरलता से विश्वास कर ले, एक और भक्ति की मैंने बात सुनी थी, वो घर में रहता, घर वाले उसे बड़े परिशान, क्योंकि वो कुछ नहीं करता था, केवल खाता था बस, खूब खाये और पड़ा रहे, अब जो खूब खायेगा तो करेगा क्या, जहां खाये वहीं लुड़क जाए, घर वालों कर निकल जाओ यहां से, दो ढ़ाई सेर खाते हो एक बार में बैठ कर, काम कुछ करते नहीं, विचारा आप जाए कहाँ, एक महात्मा दिखाई दिये मंदिर के बाहर बैठे, महात्मा बड़े तंदुरुस्त है, महात्मा होते ही प्रसन अपना मस्त, उसने सोचा कि यह खूब खाते होंगे, तब तो इतने तंदुरुस्त हैं, महात्मा बड़े महाराज, अब तब तक दो चार उनके चेला निकले सादू, ओ लोग भी ऐसे आ रहें, महात्मा बड़े रहो, मंत्र दे दिया, तुलसी माला पहना दिया, नाम रख दिया, कुछ नहीं, बस भगवान की पूजा आर्थी में खड़े रा करो, राम राम किया करो, और पंगत, बोले दो समय होती, खोब प्रेम से करो, तुम मैं दो पंगत में, तुम चार पंगत में बैठो, कोई हर्जा नहीं, उसको लगा ये भड़ा, चा कुछ कर नहीं नहीं, खो कुछ बनेंगा, अरे बोले तुम बताना, आज एक आदसी है, तो बोले एक आदसी का मतलब, बोले नकुछ बनेंगा, नकुछ मिलेगा, तो बोले हमको भी नहीं मिलेगा, बोले हाँ तुमें भी, बोले चेला बहुत हैं उन से कराओ, हमको काहे को, बोले नहीं, बोले नही एक आदसी करा दी, तो अम तो दो आदसी देखा ही नहीं पाएंगे, आज ही साम तक समात, महत्मा बोले, भाई बहुत कठिनाई है, महराज में भोजन के बिना नहीं रह सकता, महत्मा बोले, तु आश्रम में तो बनेगे नहीं, तुम बना लोगे, अरे बोले मरता क्या नहीं करता हम सब बना लेंगे मात्मा बोले जा भंडार से सामगरी ले लो अवसने ढाई सेर, आटा, आलू, नमाक, मिर्च, मसाला, घीर जो कुछ ता लेकर मात्मा बोले देखो तुम वैश्णा हो गयो बैसे तो नहीं, बनाना चाहिए भोजन लेकर चलो प्रसाद बुद्धी से गिरन करना भगवान को भोग लगाना, ठीक है मारा की जल्दी जल्दी में उसने सामान समयठा का वहाँ जाना नदी किनार इस पेड़ की नीच, हाँ, पहुंच गया अब जैसा बना विचारे से वैसा भोजन बनाया आलू का चोखा और सब गोड़ भी तब तैयार करके इतना पाना ही चाहता था भोग और लगाई, रोज तो बना बनाया बिलता था आज तो बनाना पड़ा अब याद आया गुरू जी ने कहा था भगवान को भोग लगा लेना अब कितना सरल तुरंट बुलाने लगा राजा राम आईये, प्रभु राम आईये मेरे भोजन को भोग लगाईये मेरे भोजन का भोग लगा नहीं आये भगवान, तो क्या बूला? आच्मनी अरगान आर थी, यहाँ यही महमानी रूखी-रोटी पाऊ प्रेम से पियो नदी का पानी राजा नाम आईये, प्रभु राम आईये मेरे भोजन का भोग लगा को लें है तो नदी का पानी है, रूखी-रोटी है तो जल्दी आजाओ, हमको भूग लग रही है, भगवान नहीं आए, तो पूरी और पकोडी भगवन सेवक ने न बनाई, और मिठाई तो है ही नहीं, फिर भी नहीं आए भगवान, तो एक सरलता से बात कही, उस पर नीज गए प्रव, बोले सुनो, हम समझ गए, आप भूल करोगे यदि तज दोगे, भोजन रूखे सूखे, एक आदसी आज मंदिर में बैठे रहोगे, भूखे राजाराम, आए प्रवुदाम, आए में भोजन का भूखे लूखे पर नवम सरल, अमम भरोस की भगवान आएंगे, भगवान प्रकट हो गए, लेकिन भगवान भी कम कौतु की नहीं, जितना वो सरल भगवान वैसी लीला करने को तयार, अकेले नहीं आए, सीता समारो पितवाम भा, राम भाम दिस जाने, और स्री सीता राम जो देखा तो भ अधास हो गया, गुरू जी ने तो ये भगवान के लिए कहा था, ये तो दो आए हैं, अब कभी भगवान की तरफ देखे, कभी रोटियों की तरफ देखे, भगवान ने कहा क्यों, आ गए ना, बोले हम आगए सो तो ठीक है, लेकिन अब जो है तो नहीं बैठो, भगवान भगवान बैठ गए, कितनी सरलता से इन कताओं पर विस्वास करना कठिन होता है, क्योंकि हम लोग सरल नहीं है, भगवान सरी सीता राम जी बैठ गए, उनके सामने पर उस दिया, करने लगा, मैं कुछ भूखा तो रहा, रहूं लेकिन आपको देखकर लगा बहुत पर एक काम करना, अब मैं समझ गया कि आप दो आते हो, मैं इंतियाम और जादा करके रखूंगा अगली एक आदसी को, लेकिन इतना इतना परेसान मत करना, जल्दी आ जाना, भगवान मों ले आ जाना, उसने आकर गुरू जी से कुछ नहीं का, इतना सरल था, वह तो समझत भगवान आते ही, ऐसे ही होंगे, अगली एक आदसी को भुला कि गुरू जी कुछ सामान बढ़वाओ, गुरू जी बुले क्यों हो, वहाँ दो भगवान आते हैं, गुरू जी ने सोचा भूखा रहा होगा, इसलिए कह रहा है, बुले बढ़ा दे, बढ़ा दे, एक से रा बढ़ा लेकर हो, बनाया उसने, और बुलाया, भगवान तो इंतजारई कर रहे थे, जैसे उसने का, राजा राम आईए, अब कहने लगा, सीता राम आईए, मेरे भोजन का भोग, लगाईए, ओ, मेरे भोजन का भोग, और सही बात, जैसे ही पुकारा, भगवान प्रकट ह हो गए लेकिन, राम बाम दिस्यान की लखन दाहिनी हो, दक्षने लक्षमनो यस्यवा में चजन का अत्मजा, और जोस ने तीन को देखा, बुला हद हो गई, एक को बुलाओ तो दो आते, और दो का इंतियाम करओ तो तीन आते, ये कौन है, भगवान मुले, ये हमारे छोटे भाई है, छोटे भाई, सच मुझ है, लगते तो नहीं, न स्वरूप से, न सुभाव से, कहीं से, पकड़ लाए क्या कोई, नहीं हमारे चोटे भाई हैं, ऐसी क्यों कहते हैं, चोटे भाई हैं, तो हाथ जोड़कर उड़ा प्रभु बुला न मानना, चोटे भाई हैं सो अच्छा है, अब आ गए हैं, तो कोई बात नहीं, लेकिन एक बात बताओ, हमने ठाकुर जी के भोग का ठेका लिया है, ठाकुर जी के खा गुरु जी ने खाता भगवान को भोग लगाना, दो आए, अब ये ये भाई साहब आ गए, अब राम जी खूब होंसे जान की वह आखूब, लक्षमा जी को लगे का अच्छी जगे ले आए भगवान, क्या स्वागत हुआ है, आते ही आते, लेकिन वो बोला, क्या कहूँ भूखा भले ही रह जाओ, लेकिन आप लोगों को देखकर मुझे बढ़ा अच्छा लगता, अब बैठो आप तीनों ही बैठो, पाओ जो कुछ है, एक ही ज़्यादा है, दो का इंतिजाम तो है ही, बाया, कुछ मिला, भगवान खूब हंसते ने, लक्षमा जी भी बहुत अब जब चलने लगे, तो बार बार चरणों में सिर रखे, आँखों में आसु आ जाए, लगती है आप बड़ी सुन्दर, लेकिन एक काम करो, अगली एक आदसी को अभी से बता जाओ, कितने आओ, ताकि उतने ही हम इंतिजाम कर लें, बस यही जंजटे बाकी और कोई जं भगवान बोले हम आजाएंगे, हम आजाएंगे, आयक तो भी नहीं का गुरुजी से, सोचा कुछ दिन तो आराम से भी थे, अब अगली फिर एक आदसी, गुरुजी बोलाज एक आदसी है, फिला बोला है, उदास क्यों, अरे बोले महराज महां बहुत लोग आते हैं, तो क्या करें, बोले हमारा साथ से राटा करो कम से कम, साथ से, हाँ, ओसी हिसाब से सब सामान, गुरुजी समझ एक इतना तो ये खा नहीं सकता, ये बेचता होगा जरूगे, गुरुजी बोले साथ नहीं आट से दे दो, ले जाने दे się, हग पीछे पीछे चलेंगे, देखते ह नहीं क्या करता है। ले गया सारा सामान पर ये भक्त भी बड़ा विचित्र। सरल आदमी। आज इसने सामगरी रख ली भोजन बनाया नहीं। सोचने लगा पहले बुला कर देख लूँ कितने हैं उसे साब से बनाऊं। भोजन बनाया नहीं। पहले भुला नहीं लगा। पुकार तब ताच्छन में प्रगटभो दिव्य राम दरबार। जो पुकारा तो भगवान स्री सीता, राम जी, भरत जी, लक्षमन जी, सत्र गुंजी, हनुमान जी साब। और जो इसने देखा, सो बुला जाए हो, लेकन एक बात सुन लो, क्या। एक को बुलाए तो दो आए, दो का इंतजाम किया तो तीन आए, आज तो हद कर दी साब एकट। लेकन हमारी भी बात सुन लो, क्या, हमने भोजन बनाया ही नहीं है, वो रखा सामा, सो बनाओ और खाओ, भगवान मुझे, क्यों, तुम क्यों नहीं बनाते हैं, उले जब हमें मिलने ही नहीं है, तो बनाने से क्या लाग, आप ही बनाओ और पाओ, मोते नहीं बनत बनाए, भोजन आप बनाव हु अपने, बहुत दिनन संग पाए, मोते नहीं बनत बनाए, तुम नहीं तजत सुबानिया अपनी, हम केते समुझाए, हमने कितना समझाया, आप अपनी आदत छोड़ते नहीं हो, आज तो हद कर दी, नर नारन की कौन कै, हनुवान जी की ओर देखकर बुला, एक बानर भी संग लाए, एक बानर हु संग लाए, मोते नहीं बनत, हमसे नहीं बनता ही, प्रतम दिवस भोजन के हित आसन जब मैंने लगाई, उदर न मैं भर सक्यों सीए, जब सनमुख आई, फिर बिनीत आए, भाई पर भाई, और निराहार ही रहो, आज मुह परत दिखाई, भगवान खूब हसे, बोला हसने से काम नहीं चलेगा, बनाओ, लगाओ, शुरुवात करो, बैठी आप रक्षिके में, भगवान मोले भाई, भक्त की राजी आज बनाओ, भोजन विवस्था किसने समाल ली, विश्व भरन पोसन कर जोई, ताकर नाम भरत असो, श्री भरत जी भन्डारे बनाने लगे, चुन के लकडी लखन लाल लाने लगे, पूछते पूछ से, आंजने ये चोका को, और हाथों से, बोता लगाने लगे, चेते चूले इधर, और उधर सत्रुह साग, भाजी अमनिया कराने लगे, और स्वेम जान की माता आकर बैठी, तो सीता मैया को बैठे देखा, तो अनेक सिद्ध महत्मा प्रकट हो गए, मैया हमें भी प्रसाद मिले, अब ये तो आख बंद किये बैठा था, पूँचा आख बंद क्यों किये बैठे, बोले जब मिलना ही नहीं है, तो हम बंते हुए भी तो नहीं देख सकते कि कि किसी और को मिले, आवाज सुमी तो आख खोली, तो कई महत्मा दिखाई दिये, बोले थोड़ा भहुत कुछ भचता भी, तो ये नहीं मचने देख संकेत शक्ती कि यत्थे वहां अष्ट सिद्धी और नव निधी कि आने लगे, श्री भरत जी भंडारे बनाने लगे, बनाने लगे, बनाने लगे, बनाने लगे, गुरु जी आए पीछे से के देखें ये सामान का क्या करता, तो गुरु जी को कोई न दिखे, चेला बैठा दिखें और सामान रखा दिखें, गुरु जी आए बच्चा, क्या हो रहा है, बोले गुरु जी भले आए, देखो कितने भगवान मेरे पीछे लगा दिया, आपने इतने बैठें, गुरु जी बोले हमें तो कोई नहीं दिखे रहा है, सामान दिख रहा है, तुम दिख रहा है, अब भगवान मुस्कुरा है, तो रोकर बोला कि ये दोहरी मुसीवत है, एक तो गुरु जी ने तो करा नहीं पाई, आज आपने हमारी पूरी एकादसी करा दी, और उस पर भी गुरु जी को पता नहीं लगने दे रहे हैं, ये तो सब कुछ जानते हैं, इतने महान हैं, भगवाने का इसमें कोई संदेह नहीं, तुम्हारे गुरु बहुत महान है तुम्हारे गुरु बहुत योग विद्वान है भजनानंदी है फिर भी मैं उन्हें नहीं दिखूँगा तुम को ही दिखूँगा तुम पूरी तरह आयोग ये तो भी क्यों आकर क्या बात है उन्हें तुम्हारे गुरू जी में सब भी शिष्टाएं हैं लेकिन जितने सरल तुम हो वो सरल नहीं है और मैं तो सरल के लिए सरलता से मिलता हूँ नवम सरल सबसन चलहीना गुरू जी ने पूँचा कि क्या बात है तो चेला उला भगवान ऐसे कह रहे हैं जिससे भगवान मिलते थे वही नहीं मिला अब गुरू जी भाव व्यवल होकर रोने लगे तो भगवान प्रकट हो गए और उनको दर्शन दिया भगवान तो इस सरलता पर रीचते हैं इसलिए भगवान ने का नवम सरल सबसन चलहीना माम भरोस ही हरस न दियना